पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live, मैं वेद सिंह। अंतिम चरण का मतदान खत्म हो चुका है, लोकसभा का चुनाव संपन्न हो चुका है और अब सबकी निगाहें जो हैं सिर्फ परिणाम पर टिकी हैं। अधिकांश एग्जिट पोल के मुताबिक एनडीए बिहार में लगभग 32 से 36 सीटें जीत सकती हैं। मैं बता दूं आपको कि लोकसभा चुनाव संपन्न हो गया है, अब इंतजार है चुनाव परिणाम का, जिस पर पूरे देश की निगाहें टिकी हुई है। लेकिन इंतजार के ठीक पहले तमाम चैनलों के एग्जिट पोल ने जो अनुमान जताए हैं, उसके बाद से बिहार में सियासी हलके में हलचल तेज कर दी है। इसी हलचल के बीच एक नेता की चर्चा खूब हो रही है और वही वह चर्चा है चिराग पासवान की। दरअसल चिराग पासवान को अब बिहार का नया मौसम वैज्ञानिक बताया जा रहा है, जिन्होंने चुनाव से के पहले ही परिणाम को भांप लिया था और उसी के हिसाब से उनकी राजनीतिक चाल चली, जिसका उन्हें फायदा भी मिलता हुआ दिख रहा है। दरअसल तमाम एग्जिट पोल ने जब आंकड़े देने शुरू किए तो बिहार के नंबर ने लोगों को थोड़ा चौंका दिया। अधिकांश एग्जिट पोल के मुताबिक एनडीए बिहार में लगभग 32 से 36 सीटें जीत सकती हैं, लेकिन जब इस आंकड़ों में पार्टी के हिसाब से आंकड़े जारी किए गए तब लोजपा रामविलास यानी चिराग पासवान की पार्टी के आंकड़ों ने राजनीतिक दलों और राजनीतिक जानकारों को भी चौ, थोड़ा चौंकाया। इसकी वजह से यह रही कि एग्जिट पोल के अनुसार जदयू और बीजेपी की सीट भी घटती दिखी, लेकिन चिराग पासवान को अधिकांश एग्जिट पोल में सबसे अधिक सीट मिलने का अनुमान जताया जा रहा है। मैं बता दूं आपको कि इस बार इस बारे में राजनीतिक जानकारक रवि उपाध्याय कहते हैं कि लोकसभा चुनाव के काफ़ी पहले जब नीतीश कुमार एनडीए के साथ नहीं भी आए थे, तभी इसे चिराग पासवान बीजेपी के नज़दीक होने लगे थे और लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी थी। बीजेपी के साथ आने के बावजूद वह उनके चाचा पशुपति कुमार पारस उनके विरोध में थे, तब भी वो उन सीटों पर तैयारी शुरू कर चुके थे जो उनके चाचा के पास थे और आखिरकार सीट शेयरिंग में उनकी बात भी मान ली गई। बीजेपी ने चिराग की मनपसंद उन तमाम सीटों पर उम्मीदवार उतारने का सहमति भी दे दी। मैं बता दूं आपको, वहीं एक समय ऐसा भी आया था जब चिराग पासवान को लेकर चर्चा खूब तेज हो गई थी। एक तरफ चाचा की वजह से वो बीजेपी से दूर हो सकते थे और तब आरजेडी से भी उनके संपर्क की चर्चा शुरू हो गई थी, लेकिन चिराग ने समय के नब्ज को पकड़े बीजेपी का साथ पकड़ लिया। चिराग ने काफ़ी पहले से ही उन सीटों पर तैयारी शुरू कर दी थी। चिराग ने अपनी अधिकांश सीटों पर नए चेहरे उतारे, राजनीतिक जानकारों को भी हैरान कर दिया, लेकिन चिराग का ये दावा कम करता दिख रहा है।
कहा जाता है कि इस बार पिता रामविलास पासवान की राह पर चल रहे हैं चिराग पासवान। वहीं राजनीतिक जानकार अरुण पांडे ने कहा कि चिराग पासवान अपने पिता की राह पर चल रहे हैं। राजनीतिक मौसम कैसा है वह उसी मुताबिक अपना फैसला ले रहे हैं। प्रधानमंत्री ने हनुमान के, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हनुमान के तौर पर पहचाना, पहचान वो अपना बना चुके हैं चिराग पासवान। उन्होंने पहले ही मैसेज दे दिया था कि वे बीजेपी के साथ मजबूती से खड़े हैं। प्रधानमंत्री ने भी चुनावी सभा में जिस तरह से उनकी तारीफ की थी, उससे एनडीए के अंदर चिराग का कद और बढ़ गया था। अरुण पांडे कहते हैं, चुनाव के ठीक पहले चिराग पासवान ने नीतीश कुमार से मुलाकात कर एक बड़ा मैसेज दिया कि उनकी और नीतीश कुमार के बीच में जो भी कुछ हुआ था वो खत्म हो गया। चुनाव परिणाम पर इसका असर भी पड़ता दिख रहा है। नीतीश कुमार ने भी जब चिराग पासवान के लिए चुनाव प्रचार प्रसार कर जनता से न सिर्फ वोट मांगे बल्कि ये मैसेज भी गया कि दोनों के बीच अब संबंध बेहतर हो गए हैं। वहीं चिराग ने भी जदयू के उम्मीदवारों के लिए खूब पसीना बहाया। मैं बता दूं आपको कि चिराग पासवान की पार्टी बिहार की पांच लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ रही है। इन लोकसभा सीटों में हाजीपुर, जमुई, खगड़िया, समस्तीपुर, वैशाली शामिल है। एग्जिट पोल के अनुसार चिराग पासवान की पार्टी अधिकांश सीट पर जीत दिखा रही है। अगर वास्तविक चुनाव परिणाम भी एग्जिट पोल की तरह सामने आते हैं तो चिराग पासवान को बिहार का अगला राजनीतिक मौसम वैज्ञानिक माना जाने लगेगा। तो अब देखने वाली बात यह है कि जब चुनाव खत्म हो चुका है और अब बस परिणाम की देरी है, इस बीच लगातार चिराग पासवान और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो नज़दीकी इस बार लोकसभा चुनाव में देखी गई, तो अब क्या अगला मौसम वैज्ञानिक हमें बिहार का मिल रहे हैं चिराग पासवान के तौर पर। देखने वाली बात यह होगी कि क्या पिता रामविलास, स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की जो छवि थी उसको चिराग पासवान बरकरार रख पाएंगे या नहीं। तो और भी ऐसे तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए आप जुड़े रहें Bharat Live के साथ और अपनी प्रतिक्रिया को हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर साझा करें। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।